देखो जब भी बारिश होती है उस टाइम पे आपको rainbow दिखाई देता है, बारिश के जस्ट बाद में, और जिस साइड में सन होगा उसके अपोजिट साइड में आपको rainbow दिखाई देगा, ठीक है ना। पहली कंडीशन क्या है rainbow की? एक तो बारिश होनी चाहिए पहली कं-, देखो बारिश के बाद में क्या होता है, एटमॉस्फेयर में वाटर की छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स होती है, छोटी-छोटी पानी की बूंदें होंगी और उनके ऊपर जब सनलाइट इंसिडेंट होगी, है ना, तो वो क्या होगी, रिफ्रैक्ट होगी, जब उनसे बाहर निकलेगी तो आपको rainbow वाला पैटर्न दिखाई देगा। अभी हम डिटेल में थोड़ा सा देखेंगे उसको। तो rainbow कब बनता है? बारिश के जस्ट बाद में। कई बार खेतों में पानी देते हैं तो वहाँ पे भी आपको ऐसे rainbow टाइप का सा दिखाई देगा। <laughs> मतलब क्या होना चाहिए, एटमॉस्फेयर में पानी होना चाहिए। और दूसरी जो नेसेसरी कंडीशन है वो है कि सन भी होना चाहिए, है ना, नाइट में नहीं दिखेगा कभी। तो देखो सन से, एक तो सन की पोजीशन किधर होनी चाहिए, हमारी बैक साइड में, हमारे पीछे की तरफ होना चाहिए, सामने की तरफ सन rainbow दिखेगा। तो बारिश के जस्ट बाद में rainbow दिखता है, क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर में वाटर की जो छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स होती हैं उन पे जब सनलाइट इंसिडेंट होती है तो लाइट का रिफ्लेक्शन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होने की वजह से आपको rainbow दिखाई देगा, रिफ्लेक्शन होगा। और दूसरी फिनोमेना क्या होगी, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है, दोनों को अभी देखते हैं अपन। तो तब rainbow बनेगा। हमेशा दो टाइप के rainbow बनते हैं, उसमें से एक rainbow की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है और दूसरे rainbow की इंटेंसिटी जो उससे ऊपर बनता है, थोड़ा सा, थोड़ा सा गैप के ऊपर बनेगा, उसकी इंटेंसिटी थोड़ी कम रहेगी। तो नॉर्मली हमको जो एक ही rainbow है जिसको हम प्राइमरी rainbow बोलते हैं, जिसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है वही दिखाई देता है। सेकेंडरी rainbow जिसकी इंटेंसिटी कम होती है, जो उसके ऊपर बनेगा, वो इतनी कम इंटेंसिटी होती है कि अगर आप गौर करके देखोगे, ध्यान से देखोगे तो ही आपको दिखेगा, अदरवाइज हो सकता है दिखे भी नहीं। उसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा कम होती है। तो उसका भी रीज़न अपन पता करेंगे। तो देखते हैं कि rainbow कैसे बनता है। तो, अ, सबसे पहले मैं आपको प्राइमरी rainbow के बारे में बता रहा हूँ। कौन सा rainbow? प्राइमरी, ठीक है। मान लो कि ये कोई वाटर की ड्रॉपलेट है, ध्यान से समझ रहा है इसको। ये क्या है? वाटर की एक छोटी सी बूंद है। अरे ये क्या है? पानी की एक छोटी सी बूंद है और इसके ऊपर सन से आने वाली लाइट इस पॉइंट के ऊपर इंसिडेंट हो रही है। सन से जो लाइट आती है वो एक्चुअल में वाइट कलर की होती है, याद रखना है। सन से जो लाइट आएगी वो वाइट कलर की होगी। अब वाइट कलर की लाइट जब इस पॉइंट के ऊपर इंसिडेंट होगी तो अब ये किधर बैंड होगी? तो इधर एयर है, ये क्या है? वाटर। तो रेयरर से डेंसर मीडियम में जा रही है लाइट रे, किधर बैंड होना चाहिए इसको? Towards the normal. अब इस मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, वाटर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, अभी हमने कोची फॉर्मूला पढ़ा था कि मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो अलग-अलग कलर की लाइट के लिए अलग-अलग होगा। वॉयलेट कलर के लिए सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा डेंस होगी ये वाटर की ड्रॉपलेट, और रेड कलर की लाइट के लिए सबसे कम डेंस होगी। तो सबसे ज़्यादा कौन सा मुड़ेगा?
वॉयलेट। तो वॉयलेट कलर देखो ज़्यादा मुड़ा, इनिशियल डायरेक्शन से वॉयलेट कलर क्या हुआ, थोड़ा ज़्यादा मुड़ेगा और रेड कलर कंपेरेटिवली कम मुड़ेगा। ये बात समझ में आ गई सबको। अब यहाँ पे अगर ये लाइट रे इस ड्रॉपलेट से रिफ्रैक्ट होके बाहर निकल गई तो ऑब्जर्वर यहाँ पे खड़ा है, वो इंतजार ही करता रह जाएगा, उसको कोई rainbow नहीं दिखेगा। rainbow दिखने के लिए ज़रूरी है कि लाइट वापस से रिफ्लेक्ट होके इधर उसकी आंखों के ऊपर आए और उससे वो पैटर्न आपको दिखाई दे जो सामने की तरफ दिखता है। देखो हम किसी भी चीज़ को तभी देख पाते हैं जब उधर से लाइट आती है आंखों के ऊपर। अगर लाइट की एब्सेंस होगी ना, जैसे अंधेरे में आप देख रहे हो किसी चीज़ को, तो अंधेरे में क्या हो, लाइट आएगी नहीं किसी ऑब्जेक्ट से, तो आपको बिल्कुल ब्लैक दिखेगा। तो अगर आपको कोई भी चीज़ या कोई भी कलर या कोई भी लाइट आपको दिखाई देती है तो उसका रीज़न क्या है कि उधर से लाइट आ रही है आंखों के ऊपर और आंखें क्या करती हैं, उसको सेंस करती है कि उधर से कुछ एनर्जी आ रही है, उससे फिर इमेज बनती है, सारी चीज़ें होती है। तो ये लाइट रे यहाँ पे अगर रिफ्लेक्ट होकर बाहर निकल गई तो rainbow नहीं बनेगा। तो rainbow की नेसेसरी कंडीशन है कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, लाइट का टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होना चाहिए। कई बार इसको इंटरनल रिफ्लेक्शन भी बोलते हैं, एक ही बात है। यहाँ पे इंटरनली ये रिफ्लेक्ट हो जानी चाहिए, तो यहाँ पे जो ड्रॉपलेट्स है वो क्या होनी चाहिए, रिफ्लेक्ट। तो ये इंटरनली रिफ्लेक्ट होकर इधर आ गई, नेसेसरी कंडीशन है भैया। और ये इस तरीके से रिफ्लेक्ट होके यहाँ पे आ गई। अब यहाँ पे क्या होगा, अब इस पॉइंट के ऊपर ये डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है। अच्छा, यहाँ पे अगर इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया तो ये लाइट रे ऊपर चली जाएंगी, अगेन आपको rainbow नहीं दिखेगा। तो rainbow बनने के लिए जरूरी है कि यहाँ पे अब क्या हो जाना चाहिए, लाइट का रिफ्लेक्शन हो जाना चाहिए, लाइट रे मीडियम से बाहर निकल जानी चाहिए। तो यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ कर लो। अब देख लो कि ये किधर मुड़ेंगी, तो इनको मुड़ना है अवे फ्रॉम द नॉर्मल, क्योंकि डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ लाइट रे जा रही है। तो ये वाली जो लाइट रे है ये सीधी जाने की बजाय किधर मुड़ेगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल, इस तरीके से बेंड होगी। और रेड कलर की लाइट है ये क्या होगी, ये भी अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ठीक है, इस तरीके से बेंड होगी और यहाँ पे पहुंची। अब मान लो ग्राउंड पे कोई ऑब्जर्वर खड़ा है, तो ये दोनों लाइट रेज आ रही हैं उसकी आइज के ऊपर, ज़्यादा एंगल पे कौन सी वाली लाइट रे आएगी, देख के बताओ डायग्राम, ज़्यादा एंगल पे कौन सी वाली लाइट रे आ रही है, ज़्यादा एंगल कौन सा है रेड के लिए। तो याद रखना है कि वॉयलेट के लिए ये एंगल होगा 41 डिग्री और इसके लिए होगा 43 डिग्री। रेड कलर की लाइट के लिए एंगल क्या होगा ज़्यादा, वॉयलेट के लिए एंगल क्या होगा थोड़ा कम। और ये याद ही कर लेना है, ये फिक्स है, क्योंकि rainbow जब भी बनेगा एटमॉस्फेयर के अंदर वाटर के ड्रॉपलेट से बनेगा, और वाटर के जो ड्रॉपलेट्स हैं उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फिक्स होता है, वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फिक्स है, तो हमेशा इतने ही एंगल पे आपको rainbow दिखाई देगा। मतलब rainbow जो आपको दिखेगा ना, प्राइमरी rainbow, rainbow की जिसकी हम बात कर रहे हैं अभी, जिसमें दो बार लाइट का क्या होगा रिफ्रैक्शन, यहाँ पे लाइट रिफ्रैक्ट हुई, यहाँ पे लाइट रिफ्रैक्ट हो रही है, और यहाँ पे क्या हो रहा है इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है। तो दो बार रिफ्लेक्शन और एक बार इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से कौन सा rainbow बनता है, हमेशा प्राइमरी rainbow बनेगा, जिसमें छोटे एंगल पे कौन सा कलर होगा, छोटे एंगल पे, मतलब यहाँ पे कोई ऑब्जर्वर देख रहा है मान लो इस पॉइंट पे, ये अपना ऑब्जर्वर है, तो इसकी आंखों के ऊपर जब कलर आ रहे होंगे, है ना, ध्यान से देखो, तो रेड कलर तो आएगा 43 डिग्री एंगल के ऊपर, और जो वॉयलेट कलर है वो कितने एंगल पे आएगा, 41 डिग्री। तो इनके बीच में आपको rainbow दिखाई देगा, मतलब ये वॉयलेट कलर सबसे नीचे और रेड कलर ऊपर और बाकी के कलर बीच में होंगे इस तरीके से। तो ये कौन सा rainbow बना, प्राइमरी, ठीक है। तो प्राइमरी rainbow में लोअर कलर कौन सा होगा हमेशा, वॉयलेट, और अपर कलर कौन सा होगा, रेड। ये चीज़ याद रखनी है। प्राइमरी rainbow कब बनता है, जब लाइट का दो बार रिफ्लेक्शन, दो बार रिफ्लेक्शन और एक बार इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, और 41 से 43 डिग्री एंगल के बीच में बनेगा। प्राइमरी rainbow की इंटेंसिटी थोड़ी ज़्यादा होती है, ठीक है, और मोस्टली यही आपको दिखाई देता है। अब इसी टाइप से एक और rainbow बनता है जिसको हम बोलते हैं सेकेंडरी rainbow. देखो ये जो वाटर के ड्रॉपलेट है इसके ऊपर जब लाइट इंसिडेंट हुई है तो यहाँ पे मैंने उसको ऊपर वाले सिरे से एंटर करते हुए दिखाया है। अगर लाइट रे इस ड्रॉपलेट के नीचे वाले पोर्शन से एंटर करेगी और इस मीडियम के अंदर रिफ्लेक्ट होती हुई वापस से अगर ऑब्जर्वर की तरफ आएगी तो दो बार रिफ्लेक्शन होगा लाइट का और दो बार इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। देखो इसको मैं ड्रॉ करके बताता हूँ। अगर ये लाइट रे <coughs> इस ड्रॉपलेट के नीचे वाले पोर्शन से एंटर करती है इसके अंदर, है ना, ये वाली जो, अ, लाइट रे है, ध्यान से देखो इधर, इस ड्रॉपलेट के नीचे वाले पोर्शन से एंटर कर रही है। अगर नीचे वाले पोर्शन से एंटर करेगी तो यहाँ पे क्या होगा, रिफ्लेक्शन, रेयरर से डेंसर मीडियम में लाइट रे जा रही है तो किधर मुड़ेगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल, रेयरर से डेंसर में जा रही है ना, तो इसको किधर बैंड होना है, टुवर्ड्स द नॉर्मल, ऊपर की तरफ बैंड होगी। फिर यहाँ पे क्या होना चाहिए, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया, इधर चलेगी लाइट रे। फिर यहाँ पे अगेन ये मीडियम से बाहर नहीं निकलनी चाहिए क्योंकि ऑब्जर्वर तो ग्राउंड पे है, नीचे खड़ा है, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, इंटरनल रिफ्लेक्शन। और अब क्या होना चाहिए, लाइट का रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन होगा तो अब लाइट रे किधर जाएगी, तो ये देखो यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ कर लो, अवे फ्रॉम द नॉर्मल का मतलब है ये नॉर्मल है तो इससे नीचे की तरफ इधर लाइट रे सीधी जाने की बजाय away from the normal, normal से दूर हटेगी, दूर हटेगी तो इस तरीके से ग्राउंड की तरफ आएगी। अब ये तो मैंने एक ही लाइट रे को ऐसे बैंड करके दिखाया है, जैसे ये वॉयलेट कलर की लाइट है, ऐसे क्या होगा रेड कलर की लाइट, और जितने भी कलर है सेवन के सेवन कलर इस तरीके से इंटरनली रिफ्लेक्ट होके इधर से बाहर निकलेंगे। तो इस बार जो पैटर्न होगा वो जस्ट उल्टा दिखाई देगा आपको। प्राइमरी rainbow में जो लोअर कलर है वो कौन सा था, वॉयलेट, और अपर कलर कौन सा था, रेड। इसमें पैटर्न उल्टा होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो दो बार इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ, जिससे ये कलर क्या होते हैं, इंटरचेंज हो जाते हैं। जैसे मैं आपको इसको ड्रॉ करके बताऊं तो जैसे मान लो ये वॉयलेट कलर है, ठीक है, और रेड कलर क्या है, इनिशियल डायरेक्शन से थोड़ा कम बैंड होगा तो ये इधर जाएगा, फिर इधर से इधर, समझ में आ रहा है क्या? और इधर से इधर ये इंटरचेंज हो जाते हैं कलर, और फिर जब मीडियम से बाहर निकलेगा ये colour away from the normal, तो इस बार ये रेड कलर थोड़े ज़्यादा एंगल पे आएगा वॉयलेट की कंपैरिजन में, तो उस कंडीशन में ये वाला एंगल बनेगा 51 डिग्री और वॉयलेट कलर के लिए एंगल बन जाएगा 54 डिग्री। 51 से 54 डिग्री एंगल तक आपको कौन सा rainbow दिखाई देगा? सेकेंडरी। जैसे ये प्राइमरी rainbow है, कितने एंगल पे बना? 41 से 43, इससे बड़े एंगल पे दिखाई देगा ये। ऐसे लोअर कलर होगा इसमें रेड, अपर कलर होगा वॉयलेट, इससे उल्टा एकदम। इसमें लोअर कौन सा था? वॉयलेट, अपर कलर कौन सा था? रेड, इससे उल्टा है। और कितने एंगल पे? तो लोअर कलर होगा 51 डिग्री और जो अपर कलर है वो होगा 54 डिग्री। ये चीज़ें याद रखनी है। डिफरेंस समझ में आया क्या दोनों में? अच्छा, जो सेकेंडरी rainbow है इसकी इंटेंसिटी कम क्यों है? क्योंकि इसका देखो दो बार इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा लाइट का और दो बार रिफ्लेक्शन होगा। जितनी बार लाइट का रिफ्लेक्शन या इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, थोड़ी थोड़ी लाइट मतलब कि अलग अलग एंगल पे चली जाती है। मतलब यहाँ पे 100% लाइट इंसिडेंट हुई तो उसका कुछ पोर्शन यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा, कुछ पोर्शन इसमें चला जाएगा, फिर यहाँ पे क्या होगा, कुछ पोर्शन कुछ पोर्शन लाइट का मीडियम से बाहर जाता है और फिर बाकी इधर आता है। तो जितनी बार ये रिफ्लेक्ट या रिफ्रैक्ट होती है उतनी बार थोड़ी थोड़ी लाइट क्या होती है, एक तरह से आप कम होती जाएगी या एब्जॉर्ब होती जाएगी, ऐसा बोल सकते हो, या हटती जाएगी। जो मेन बीम है ना लाइट की, उससे थोड़ी थोड़ी लाइट क्या हो रही है, कम हो रही है। तो फाइनली जब ये ऑब्जर्वर के पास पहुंचेगी तो उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, बहुत ही कम। इसलिए सेकेंडरी rainbow की इंटेंसिटी हमेशा आपको थोड़ी कम दिखाई देती है। कभी कभी तो ये दिखेगा ही नहीं आपको, रेयर केस में ही दिखता है। जब प्रॉपर कंडीशंस होती हैं तब आपको प्राइमरी rainbow दिखेगा नीचे और जस्ट उल्टे पैटर्न में आपको सेकेंडरी rainbow दिखेगा। कलर का सीक्वेंस याद रखना है, एंगल्स याद रखने हैं और कब प्राइमरी rainbow बनेगा कब सेकेंडरी बनेगा ये याद रखना है। इतनी चीज़ें आपको पूछी जाती है। अरे लिख सकते हो ना। और नेसेसरी कंडीशन आपको पता ही है, सन के अपोजिट साइड में rainbow बनेगा, सन जिस साइड में होगा उसके अपोजिट आपको rainbow दिखाई देगा। और दूसरी कंडीशन क्या थी कि बारिश के जस्ट बाद में आपको दिखाई देता है, क्योंकि एटमॉस्फेयर में छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स होना जरूरी है ताकि रिफ्लेक्शन या इंटरनल रिफ्लेक्शन हो। आई के बाद समझ में।